जिसान भाईयो मैसी 45 का दम देखिए हैरो पट हैरो लेगा कितना बढ़िया चलता है ये देखिए साथ साथ तो वो की हैरो है पट है और ट्रेक्टर को पता नहीं चलता तेरे पिछे क्या बना है अभी दो दिन पहले बारिस थमी है खेट गिल्ले हैं लेकिन किसान भाईयों को अगली फसल की थोड़ा जल्दी भी है होनी भी चाहिए क्योंकि एक कक दिन की बड़ा कीमती है किसानों के लिए अब 11 बजने वाले हैं ये भाईयों अपना चुताई कर रहे हैं ये भाईयों बरसी का खेट है बरसीम का थड़ा लेट हो गया होगा अब इसमें क्या बहेंगे मैं भी इनसे बात दबता है और कैसे हाले हैं ट्रक्र कैसा काम कर रहा है अब लोको दिक्कत नहीं इससे परकों जा रखा वह बढ़िया था यह बढ़िया था वह बढ़िया था अब जावाज फार्म ट्रेक के बढ़िया लगा अशी लोग है ऑज ने वह गरम चला दा मार्व अच्छा अच्छा अब दो वह चंपिस्टों गंटे होने तो इसमें समस्या उसमीए अगाने ऑफना रिश्तिदार होगा ता हुना उनका जरम चलाए तो इसमें उसी का यह कितने कंटे चलिया पर अपन्टे जने अब पुन सा मौलोले यह इसमें वो तिक्कत निया है जैसे आप चला रहे हो कहें चीसकी बढ़िया फारम ट्रेक के बढ़िया पावर में है जैसे हलका है कुछ से लिपी निमारता है नहीं मतलब चक्कर जादए यह तोड़ा वो तोड़ जी लगा जैसे छोटा था मतलब मजे बांद रहा पता लग जा कि थेल जदा का लो नेगारा करता जाट ज़ए टुटत अध्य तो बहुत जाते शक्र तो नहीं तोड़ता नहीं है इस था नहीं तोड़ता एक भाट ले यह दापसी को गर्ड़ा करो पंदर को बढ़ी आ रहे हो देखिए कि ना तुक चलाओ अई यो खेद गिल्ला है थोड़ा से लिप तो मार देता है लेकिट ट्रैक्टर की खैंच बहुत बढ़िया है कि ना तुक बढ़िया थोड़ी शिलोपी आवा सेटनीश की पाकी इंजन बहुत दंदार है और अगर कमपनी ये थोड़ी कमी निकाल दे शिलोपे हंटी ना हो तो इससे बढ़िया मैं इंजन नी मानता कि वाके ही डीजल खर्च का मैं इस ट्रैक्टर का हम भी इसी को चला रहे हैं अब देखे हैं कि लिए के बज़रा शिलीप मार रहा है लेकि चक्कर नहीं तोड़ रहा है और किसान ने बताया गरम नहीं होता तो दोस्तो जुरूर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी ट्रैक्टर पसंद आया होगा मैसी 245 डियाई 50 एच्पी दाहिन की तरफ इसका सैलेंस है रहे ये पेचान है और साद्दा इस्टेरिंग है देखने में छोटा सा लगता है ताकत बहुत है इसमें चाल भी अच्छी है यह बहुत है यह चोदे के टैर में भी आ गया है जो पीडी के नाम से है पोगल के बढ़िया है सिलिक निमारता एक हैरो है पट हैरो है खैस पड़ रही है तो ट्रैक्टर लोड निमान रहा ना चक्कत ओड़ा लगातार सिलिक काट रहा है इसके पिछल कि देखिए कि इत्तालिस से बढ़िया खेट में अब देखो किसान ने अभी हां राइट साइड को मोड़ दिया है काट है लोड पड़ता है है रो कैड़ी चलती है लेकिन पठ्था चलता ही जा रहा है जान वही हो यह रिट्रक्टर किराय के लिए कोई किसान नहीं लेता क्योंकि मैसी जो है शाही सवारी है इसे शोकिन किसान रखते हैं जैतर अपना काम करें दो फूश का खड़ा कर दें मैसी दस पेंटेज हो साददा मैसी हो 241 हो 245 हो 62 पर फूश को तो कुछ लोग किराय पे चला रहे हैं लेकि इतना नहीं चला रहे हैं जातर शोकिन किसान लेते हैं इसको इस चांड में सो भी जातर किसान अपना एक आम कर रहे हैं बड़े किसाने जिसको किराय ने कर रहा हूँ ज्यादेता 90% मैसी के तरफ भाग रहा है क्योंकि यह बहुत परणी कंपनी है मार्किट में जमा हुआ है और इसकी मार्किट बनाई मैसी सद्धेने क्योंकि सद्धा ट्रैक्टर सदावार ट्रैक्टर है पहले से ही किसानों के पास रहा है आज जिस किसान के पास छोटा मैसी पहले चला रहा है वो दुबारे लेगा 10, 35, 241 या 245 लिटता है जादे बड़े की निसोचता कि उसे उसे का अपना ही काम करना है और कुछ शोकिन किसान तो आज भी ऐसे हैं बड़े बड़े लंबरदार है जो सादा मैसी ही पसंद करते हैं और कुछ के पास तो वे हैं आई एम्टी 533 यू को सलाविया वाले इंग्लेंड वाले कुछ किसान तो 135 के लिए पूछते रहते हैं कि ताओ जी हमें दिलवादो चाहे कितने का मिल जाए तुकि इसके मार्किट है भाई यो 135 को मैसी का दिवाना ही लिता है और आज में नी करिक्ता दिल भी पहले बात तो जिसके पास है वो किसान बेचता नहीं 135 हो अब उनकी जगा 245 ने ले ली है है तो दोस्तों आज की वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करना शेयर करना नमस्कार